हेलो बच्चों, आज मैं आप लोगों को क्लास एट्थ के ना आपको DOE की तरफ से hindi medium में मैथ्स में दो Practice Paper मिले हैं। तो ये Practice Paper 1 है आपके पास मिशन मैथमेटिक्स का, जिसको हमने शुरू कर दिया है। तो इसमें हमने 1 मार्क वाले क्वेश्चन, 2 मार्क्स वाले क्वेश्चंस कर लिए, 3 मार्क्स वाले भी कर लिए हैं। लास्ट आज हमारे को सिर्फ ये वाला खंड करना है, बाकी सारे चैनल पे अपलोड है, आप वहाँ से कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 से करना है, क्वेश्चन नंबर 7 तक के चैनल पे अपलोड है। क्वेश्चन नंबर 8 आपसे क्या कह रहा है, ये 4 मार्क्स के हैं, दो क्वेश्चन है इसके अंदर, 4 4 मार्क्स ईच। आपसे कह रहा है डॉक्टर की सलाह के अनुसार रिया के दादाजी रोजाना टहलने के लिए एक आयतकार पार्क में जाते हैं। फिर सुबह और शाम को पार्क के 5-5 चक्कर लगाते हैं। व्यंजक x plus twenty and x minus one क्रमशः पार्क की लंबाई और चौड़ाई मीटर में दर्शाते हैं। ठीक है, आपको यहाँ पर कह रहा है कि रिया के जो दादाजी हैं वो रोज़ पार्क में टहलने जाते हैं। आयतकार के आकार का है वो पार्क, उसकी लेंथ और ब्रेथ, लंबाई और चौड़ाई आपको मीटर में ये दे रखी है। अब इस पे बेस्ड आपको क्वेश्चंस दिए गए हैं, वो क्या है, कह रहा है पार्क की लंबाई और चौड़ाई का अंतर ज्ञात कीजिए। तो लंबाई और चौड़ाई आपको दोनों ही दे रखी है, तो इसका अंतर ही तो निकालना है। तो लंबाई यहाँ लिख दी, माइनस चौड़ाई यहाँ लिख दी, तो x plus twenty minus x plus one, तो ये आपके पास कितना आ जाएगा, x से x तो कट गया, तो ये आ गया आपके पास 21 मीटर। ठीक है ना, सिर्फ आपको अंतर ही निकालना था और कुछ नहीं करना था। नेक्स्ट में कह रहा है यदि आयत की लंबाई 30 मीटर है तो x का मान ज्ञात कीजिए। लंबाई 30 मीटर है तो लंबाई मुझे यहाँ पर x plus twenty दे रखी है। अब वो कह रहा है लंबाई 30 मीटर है तो इसको मैं 30 के बराबर रख देती हूँ फिर तो, जब 30 मीटर है तो, तो यहाँ से x का मान कितना आ जाएगा, 10 आ जाएगा, 10 मीटर। ठीक है, नेक्स्ट कह रहा है पार्क के क्षेत्रफल को x के पदों में बीजीय व्यंजक द्वारा व्यक्त कीजिए। मतलब पार्क का क्षेत्रफल निकालना है, तो आयतकार का है तो क्षेत्रफल L इंटू बी होगा, है ना। तो इसका मतलब x प्लस ट्वेंटी और x माइनस वन होगा। तो एक बार x से मैंने इस पूरे ब्रैकेट को मल्टीप्लाई कर दिया, एक बार 20 से कर दिया, तो यहाँ आ गया x square minus x plus twenty x minus twenty, तो ये हो गया प्लस का नाइनटीन एक्स माइनस का ट्वेंटी।
ठीक है। फिर कह रहा है इसके साथ एक और क्वेश्चन है, यदि पार्क की चौड़ाई, चौड़ाई मतलब ये एक्स माइनस वन वाली थर्टी नाइन मीटर है, तो दादाजी द्वारा सुबह तय की गई दूरी ज्ञात करो। देखो अब आप यहाँ पर इसको ध्यान से समझो, आपको चौड़ाई थर्टी नाइन दे रखी है, तो x minus one is equal to thirty nine, तो एक्स आ गया फोर्टी। अब आपको ये बतानी है कि दादाजी द्वारा सुबह तय की गई दूरी कितनी होगी। वो कह रहा था सुबह और शाम को पार्क के पाँच पाँच चक्कर लगाते हैं, तो इसका मतलब मुझे यहाँ परिमाप निकालना पड़ेगा। उसके लिए मुझे एल और बी चाहिए। तो पहले एल यहाँ से निकालो, जो एक्स प्लस ट्वेंटी था, तो फोर्टी प्लस ट्वेंटी हो जाएगा, तो सिक्सटी मीटर हो गया। बी आपके पास कितना था यहाँ पर, बी आपके पास था एक्स माइनस वन, तो इसका मतलब फोर्टी माइनस वन आपके पास थर्टी नाइन मीटर हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर परिमाप निकालना पड़ेगा, है ना। यहाँ कर लेते हैं इसको। तो परिमाप का सूत्र आपके पास होता क्या है, टू ब्रैकेट में एल प्लस बी, एल मेरे पास सिक्सटी है और बी मेरे पास कितना है, मैंने कितना निकाला बी यहाँ पर, अभी थर्टी नाइन निकाला, थर्टी नाइन निकाला क्योंकि एक्स मेरे पास फोर्टी आया था ना, ठीक है। तो ये आ जाएगा नाइन्टी नाइन, तो वन नाइन्टी एट मीटर आ गया। पर वो पांच चक्कर लगाता है, तो इसको मतलब पाँच से इंटू करना पड़ेगा, क्योंकि वो सुबह भी पाँच लगाता है और शाम को भी पाँच लगाता है, है ना। तो हमने क्या किया, वन नाइन्टी एट को फाइव से इंटू कर दिया, तो नाइन नाइन्टी मीटर मेरा आंसर। क्लियर है। अब एक और आपको केस स्टडी दे रखी है, ये केस स्टडी आपके पास, पहले इसे पढ़ लेते हैं और उसके बाद इसके क्वेश्चंस करते हैं। कह रहा है एक मछली घर घनाभ के आकार का है जिसके वह माप 120 सेंटीमीटर इंटू फोर्टी इंटू एटी है, मतलब लेंथ ब्रेथ और हाइट दे रखी है। इसके तले को काले कागज़ से ढकना है ढकना है। इसके पृष्ठ भाग वाले फलक और पीछे वाले फलक को लाल रंग के कागज़ से ढकना है। लाल रंग के कागज़ की कीमत चार रुपये प्रति सौ वर्ग मीटर है, ठीक है, मतलब रुपीज़ फोर है हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर की कॉस्ट, ठीक है। लेंथ ब्रेथ और हाइट दे रखी है। अब आपसे क्या कह रहा है यहाँ पर, कुछ क्वेश्चंस के आंसर देने आपको पता है आपने लाल और काले दो रंग के कागजों से ढका है ना। कह रहे हैं वांछित काले कागज का क्षेत्रफल ज्ञात करो। तो काले कागज से आपने ढका क्या था, इसके तले को, नीचे वाले हिस्से को। तो इसका मतलब फर्स्ट पार्ट के आंसर में तो एल इंटू बी होगा सिर्फ, होगा नहीं होगा। तो एल मेरा वन ट्वेंटी है और बी मेरा फोर्टी है, तो forty eight centi forty eight thousand forty eight hundred centimetre square इसका आंसर। सेकेंड पार्ट में आपसे क्या कह रहा है, पीछे वाले फलक के लिए आवश्यक कागज का क्षेत्रफल। तो पीछे वाला कागज आपने ढका किससे था, पीछे वाला कागज लाल रंग से ढका था, तो वो एल इंटू एच होगा जो आप पीछे वाला ढकोगे, होगा ना एल इंटू एच। अब एल है आपके पास वन ट्वेंटी और एच है आपके पास एट्टी, तो ninety six hundred centimetre square answer. ठीक है, नेक्स्ट में कह रहा है पृष्ठ सतहों को ढकने के लिए आवश्यक कागज की कुल लागत, लागत बतानी है आपको, मतलब कि कॉस्ट बतानी है आपको। चार मीटर, चार रुपये दे रखी है वैसे सौ मीटर के हिसाब से, पर पहले आपको उसका क्षेत्रफल भी तो निकालना पड़ेगा, निकालना पड़ेगा ना। तो कैसे निकालेंगे इसका क्षेत्रफल? तो लाल वाला कागज आपने दो ही जगह ढका, पृष्ठ भाग में और पीछे वाले भाग में। तो पीछे वाले भाग का तो आपने एल इंटू एच निकाल ही लिया, फोर्टी एट एल इंटू में एच किया था ना आपने, वन ट्वेंटी इंटू में एटी, हाँ ये तो आपने निकाल ही लिया है। अब आपका जो पृष्ठ भाग है, तो आपने इधर लाल कागज़ लगा दिया, इधर लाल कागज़ लगा दिया, एक लाल कागज़ आपने पीछे लगाया होगा, तीन जगह ही तो लगाया होगा। तो जो ये दोनों साइड है ये तो आपका टू बी एच हो गया, दोनों जगह B H B H, plus जो पीछे वाली साइड है आपकी, है ना, वो आपके पास एल इंटू में बी हो जाएगी, होगा ना एल इंटू में बी। तो ठीक है, अच्छा यहाँ पर एल इंटू एच होगा ना, पीछे वाला भाग तो अभी हमने ऊपर भी निकाला है ना, एल इंटू एच हो जाएगा। तो टू बी की वैल्यू आपके पास है फोर्टी, एच की वैल्यू आपके पास है एट्टी, ठीक है, प्लस एल इंटू एच आपने ऊपर सेकेंड पार्ट में निकाला है नाइन्टी सिक्स हंड्रेड, तो ये हो गया आपके पास एट्टी इंटू में एट्टी प्लस नाइन्टी सिक्स हंड्रेड। तो यहाँ पर भी आपके पास कितना आ जाएगा, sixty four hundred plus ninety six hundred. उसके बाद इन दोनों को अगर आप प्लस करते हो, nine six plus four ten हो गया, नाइन प्लस वन टेन और plus one plus six sixteen, ये आ गया आपका सेंटीमीटर स्क्वायर। आपको यहाँ लागत बतानी थी, तो हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर की जो कॉस्ट है वो फोर रुपीज़ है, तो फिर सिक्सटीन थाउजेंड की कितनी होगी?
तो सिक्सटीन थाउजेंड इंटू में फोर डिवाइडेड बाय हंड्रेड, इन दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कट हो गई। वन सिक्सटी को फोर से इंटू किया, फोर सिक्स या ट्वेंटी फोर, सिक्स फोर्टी आ गई। ये था आपके पास थर्ड वाले का फर्स्ट पार्ट जो था। अगर आपको ये नहीं आता तो एक और दिया है, यदि दोनों रंगों के कागज़ की कीमत समान हो, आपको पता है आप दो रंग के कागज़ लगा रहे थे, एक काला और एक लाल, तो कह रहा है आप दोनों की कीमत सेम है, जो लाल की है वही काले की है, तो मछली घर को वांछित फलक फलकों को ढकने के लिए खरीदे जाने वाले कागज़ की कुल लागत। अब आपको पूरे को ढकना है, मतलब ऊपर नीचे दाएं बाएं, बस फ्रंट को तो नहीं ढकोगे ना, वो तो ओपन ही रहेगा, बाकी सारा तो ढकोगे ही। तो उसकी लागत बतानी है आपको कितनी होगी दोनों की। तो पहले दोनों का मिला के आपको क्षेत्रफल भी तो पता होनी चाहिए कि कितना लगेगा। तो देखो दोनों इस साइड पे कागज़ लग जाएगा, पीछे कागज़ लग जाएगा एक आपके पास, और ऊपर और नीचे आपको पहले ही बोला था कि काला है, तो कैसे निकलेगा इसका, पहले हम क्षेत्रफल निकालते हैं यहाँ पर। तो देखो जो दोनों साइडों में लगेगा वो तो टू बी एच होगा जो अभी हमने लगाया दोनों साइडों का। जो पीछे की साइड लगेगा वो एच एल था, वो भी अभी हमने सेकेंड पार्ट में किया था, आप चाहो तो उसे एल एच लिख सकते हो, ठीक है। और उसके बाद आपको एक जगह और लगाना पड़ेगा, यहाँ पर दोनों साइड पे लग गया, पीछे लग गया, नीचे तो लगेगा नहीं, ऊपर की साइड पे लगा दो आप एक कागज़, तो वो हो जाएगा आपके पास एल इंटू में बी। तो इन दोनों को अभी आपने किया था तो ये आपके पास कितना आ रहा था, सिक्सटीन थाउजेंड आ रहा था। एल इंटू में बी आपके पास कितना हो जाएगा, वो आपने फर्स्ट पार्ट में निकाला एल इंटू में बी, जो कि फोर्टी एट हंड्रेड था। इनको प्लस किया, ठीक है, ये आ गया सेंटीमीटर स्क्वायर। अब आपको कॉस्ट निकालनी है, तो हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर की कॉस्ट जो है वो फोर रुपीज़ है, तो टू ज़ीरो एट ज़ीरो ज़ीरो की कितनी होगी, बस टू ज़ीरो एट को आप क्या करो, अब फोर से इंटू कर दो, तो आपके पास आ जाएगा एट थर्टी टू। तो ये पूरी कॉस्ट आ जाएगी, ठीक है। आपने इसके तले को काले से ढका है, ऊपर वाले को नहीं ढका है, ये पार्ट नहीं ढका और फ्रंट पार्ट नहीं ढका, दोनों साइडों का, बैक का और नीचे का ढका है। तो वो सारी चीज़ें हमने यहाँ पर लिख दी है। क्लियर। तो आज ये वाला Practice Paper हमारा पूरा कंप्लीट हो गया। दो क्वेश्चन रह गए थे एट और नाइन, वो भी कंप्लीट हो गए हैं। अब Practice Paper टू रह रहा है, वो भी स्टार्ट कर दिया है, चैनल पे अपलोड हो रहा है, दो सेक्शन रह रहे हैं, उसकी वीडियो आपको नेक्स्ट क्लास में मिल जाएगी। इसमें कहीं डाउट लगे comment करके ज़रूर पूछिएगा। Thank you.